हरी भरी वादियों और प्राकर्तिक सुंतर्ता के लिए पहचानी जाने वाला मड़ी पुल एक समवेदन शील सीमावर्ती राच भी है ऐसे में सामरिक लिखास से के राच अलग एहमियत रखता है इतने समवेदन शील राच में इतने बड़े स्तर पर हिंसा नसित राच बल्कि किंद्र सरकार के लिए एक बड़ी चुंता का विशे है आदिवासी और गैर आदिवासीों के बीच की ये लड़ाई अब वर्चस्व का जंग परी हुई है आखिर क्या है ये पूरा मामला इस रिपोर्ट के सरिये हम आप को बताते हैं देश के उत्तर पूर्वे राच मरीपुर में जम कर बवाल मचा और हिंसा हुई हिंसा के बाद राच के आठ जिलों में कर्फ्यू लगा दिया गया इंटरनेट और मुबाइल सर्विस भी पाँच दिनों के लिए बंद कर दिया गया है खालात इतने गंबीर हो गए कि स्तिती पर काबू पाने के लिए सेना और एसम राइफल्स को मोचा समालना पड़ा और करीब सारे साथ हजार लोकों को हिंसा प्रभावित दलाकों से निकाल कर राहत कैम्प में शिफ्ट करना पड़ा और पुलिस के लिए भी वाकई एक बड़ी चुनोती बनी हुई है सबसे पहले आपको बता दी कि आदिवासी और गयर आदिवासी समुदायों के बीच हुई जड़प ने एक बड़ी हिंसा का रूप ले लिया राच्र के अलग-अलग हिस्सों में All Tribal Student Union मड़ीपुर के एक आदिवासी एकताम मार्च के दुरान ये हिंसा हुई आदिवासी और गयर आदिवासी लोग आपस में क्यों लड़ बैठी तो इसे समझने के लिए हमें इसके इत्यास के बारे में भी जानना होगा इस पूरे मामले को गहराई से समझना होगा धरसन मड़ीपुर में तीन प्रमुक समुदाई हैं इसमें पहला है मैतेई, डूसरा नागा और तीसरा कोकी नागा और कोकी आदिवासी समुदाई है जबकि मैतेई ग्यार आदिवासी है और इस जंग इसी बात की है कि मैतेई लोग चाहते हैं कि उन्हें भी अनिसुचे जंग जाती या आदिवासी समुदाई का दर्चा मिले लेकिन कोकी और नागा इसके विरोध में है मडिपुर में आदिवासी समुदाईوں के लिए कुछ प्रावधान भी किये गए इसके तहट राज़ के आदिवासी लोग पहाडी इलाकों और घाटी में दोनों ही जगे बिना रोक टोक के बस सकते हैं वहीं अगर ग्यार आदिवासी समुदाई की बात करें तो ग्यार आदिवासी समुदाई को सिर्फ घाटी में ही रहने की अनुमती है राज़ में 90 फीसदी पहाडी इलाका और जो बाकी इलाका है वो 10 प्रतीशत घाटी है संख्या बल्के लिहास से भी बात कर लेते हैं तो संख्या बल्के हिसाब से अगर हम बात करें तो मरीपूर में 53 प्रतीशत से जादा आबादी मैतेई समुदाई की है जबकि नागा और कोकी समुदाई की आबादी 40 फीसदी के आसपास है तो एक तरह से वर्चो सुखी लड़ाई भी कहा जा सकता है मैतेई समुदाई जहां पिछले करीब 10 सालों से अनुसूचे जनजाती का दर्जा दिये जाने की मांग कर रहा है और इसी कड़ी में मैतेई ट्राइब यूनियन ने मरीपूर हाइकोर्ट का रुक गिया अदालत के सामने मांग रखी कि वो राज्य सरकार को उनकी मांग पर विचार करने का निर्टेश थी और इसके लिए राज्य केंद्री जनजाती मामलों के मंत्राले को एक सिफारिश भीजे हालेकिस मामले के सुनाई के बाद ही पिचलिमा अदालत ने अपना फैसला मैतेई समुदाई के पक्षमी सुनाया और राज्य सरकार से किंद्री को सिफारिश भीजने और उनकी मांग पर विचार करने को खा कोईट ने राजी सरकार से कहा कि वो चार मां के भीतर किंद्र को सिफारिश भीजे कोईट के इसी फैसले के ही विरोध में All Tribal Students Union of Maripur ने आदिवासी एकता मार्च निकाला और इसी एकता के मार्च के दुरान ही हिंसा भड़क गए ये मार्च चुर्चानदपुर जिले के तोरबंग इलाके में हुआ था और इसी डैली में हजारों प्रदेशनकारी शामिल हुए थी हिंसा पर काबो पानी के लिए पुलिस ने इस तुरान कई राउंड आंसु गैस के गोले भी दागे लेकिन सब कुछ फेल रहा इसके बाद सेना और असम राइफल्स को भी बुलाये गया राज्य के इंफाल पश्यिम कैक्चिंग ठोबल जीरी बाम विश्नुपुर चूर्चनपुर कांग पोकपी में भी कर्फ्यू लगा दिया गया साथी रापिड एक्शन फोर्स की पाँच कंपनिया राज्धानी इंफाल भेजी गए सियार पिफ के करीब 15 कंपनिया मरीपुर में पहले से मौचुद हैं वहीं अडिशनल फोर्स को भी अलर्ट पर रखा गया है हालके मैतेई समुदाय का ये भी तर्क है कि 1989 में भारत के साथ मरीपुर की रियासत के विलय से पहले मैतेई समुदाय को एक आदिवासी समुदाय के रूप में मानिता दी गई थी लेकिन विले के बाद इसने अपनी आदिवासी पैचान खो दी वहीं आदिवासी समुदायों का खेना है कि मैतेई समुदाय क्या जिनसंक्या के हिसाब से राजनीती दोनों में ही प्रभुत्व है उनकी राजिके 60 में से 40 विधानसबाश्यत्र घाटी में है उन्हें डर है कि इससे आदिवासी लोगों को मिलने वाली नौकरी के मौके और दूसरे लाब भी छिन सकते हैं इस पूरे मामले को लेकर मुख्यमंत्री एन बिरेन सिंग ने कहा है कि संपत्ति के नुकसान के अलावा कीमती जाने चली गई है जोकी वाकई दुर्भागिपूर है हिंसा साथ कानून ववस्ता के स्थिती बनाए रखने के लिए सभी कदम लगतार उठा रही है और लोगों के जानमाल के सुरक्षा के लिए अत्रिक्त अर्दसानिक बलू की मांग भी की गई है ताके स्थिती को समहला जा सके